अगर आपको मेरी वीडियो अची लगे तो लाइक करना फ्रेंज और दोस्तों के साथ शेर करना और कोई भी क्वेरिया डाउट हो तो कमेंट करना तो फ्रेंज मेरी चैनल में आपको work from home jobs related information मिलेगे अगर आप इसकोड में इंट्रेस्ट से अभी क्या भी सब्सक्राइब को बटन जरूर दबाएगा और notification bell icon को on कर दीजेगा तो फ्रेंज आज की इस वीडियो में मैं आपको फाइव फ्री लैंसर टू लैंसर और अफवर्ट के related information देने वाली हूँ मतलब आपको कैसे bid लगाना है कौनसा कौनसे project में bid लगाना है कौनसा सही तरीका है bid लगाना वो म मैं आपको बताने वाली है क्योंकि ऐसी अच्छी जानीवानी legit websites में भी fake accounts बनते हैं मतलब fake project आते हैं ओके और आप लोग उसमें involved हो जाते हैं और बहुत सारी चीज़े होती हैं ओके उस चीज़े कैसे बचना है उसके लिए मैं आपको बताने वाली हूँ तो यह तक शरूर देखेगा ओके मैं अभी एक project में आ गई हूँ चिसका आपको दिखाये जाएगा conversion of PDF into world ओके मैंने ये एक project open करके रखा है अब आपको कौन सी चीज़े माइन में रखने हैं पहली जो चीज़ है वो है review रिव्यू आपको देखना है कितना रिव्यू नहीं है तो भी आप य जिज़ग यहाँ पर apply कर सकते हैं ओके वो चीज़ एक optional है वो आप देख सकते हैं या फिर नहीं देख सकते हैं लेकिन जो mandatory है मतलब जो ज़रूरी है before apply on the project is employer verification पहली जो चीज़ होती है वो है employer verification okay employer verification के अंदर यह जो चीज़े है वो आपको मैंन में रखनी है उस चीज़ यह सारी चीज़े में से कौन सी important चीज़े है जो आपको बहुती important होनी चाहिए आपके लिए okay पहली है payment method verified payment method verified होना चाहिए okay फिर दूसरा है mail address verified दूसरा mail address verified होना चाहिए और तीसरा है phone number verified okay phone number verified होना चाहिए तो ही आप यहाँ पे इस project में apply कीज़ेगा कोई भी budget हो उसमें आपको यह तीन चीज़े याद रखिए क्योंकि जो beginner होते हैं उनको बहुत सारे fake जो project होते हैं वो उन लोगों को मिलते हैं okay यह देखे green है यह तीन चीज़े green होती है तो आप मान लेना कि यह अच्छी है project अच्छा है और client भी आपको project दे देगा okay तो ही आप bid लगाना okay वो अशॉरिटी नहीं होती कि वो project client आपको देगा या नहीं देखा वो बात बाद की है okay पहला आपको यह तीन चीज़ में focus क करना है पहला review है फिर payment method verified फिर email address verified और phone number verified यह यह चीज़ आपको मायन में रखनी है उसके बाद आप bid कर सकते हैं पहले आप यह चीज़े देखेगा और फिर आप apply किचेगा तो friends see you on the next video